अब डिस्कशन कर लेते हैं साउथ इंडियन रिवर्स, दक्षिण भारत की जो नदियां हैं, पेनिनसुलर जो प्रायद्वीपीय पठार है उनकी जो नदियां हैं भारत में बहने वाली, उनका डिस्कशन कर लेते हैं घटना चक्र के MCQ से भी। तो भारत, दक्षिण भारत में जो बहने वाली नदियां हैं उसका अगर डिमार्केशन किया गया है तो अगर ये इंडिया का मैप है तो सतपुरा, ये हुआ विंध्या, ये हुआ सतपुरा, और इसके जो है साउथ में बहने वाली जितनी नदियों को बोला जाता है भारत में पेनिनसुलर रिवर या साउथ इंडिया की नदियाँ। इसमें मेजर जो नदियाँ हैं महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी हैं। इसके साथ साथ पेन्नार और भी छोटी बड़ी नदियाँ जो हैं फ्लो करती हैं। ज़्यादातर जो नदियाँ हैं साउथ की भी जो है, पेनिनसुलर इंडिया की भी जो नदियाँ हैं वो बे ऑफ बंगाल में ही मिलती हैं, क्योंकि जो भारत का जो पेनिनसुलर प्लेट्यू है, ये जो पेनिनसुलर प्लेट्यू है इसका झुकाव जो है, इंक्लिनेशन जो है वो बे ऑफ बंगाल की तरफ है, ईस्ट की तरफ है। लेकिन कुछ नदियाँ जिसमें खास करके नर्मदा, तापी और कुछ जो है वेस्टर्न घाट के पश्चिम की तरफ की जो नदियाँ जो है वो जो है अरेबियन सी में मिलती हैं। मेजर नदी उसमें नर्मदा, तापी और माही जो है वो एस्चुरी बनाती हैं, डेल्टा नहीं बनाती हैं और अरेबियन सी में मिलती हैं। बाकी नदियाँ जो हैं, मेजर जो नदियाँ हैं वो बे ऑफ बंगाल में जाकर के मिलती हैं। नदियों को अगर देखा जाए तो प्रायद्वीपीय भारत की जो नदियाँ हैं उसमें सबसे बड़ी नदी जो है गोदावरी है, उसके बाद कृष्णा है, महानदी है, नर्मदा है, इस तरीके की नदियाँ हैं। और डिस्कशन करते हैं इसके MCQs पे। जैसे जैसे MCQs आते जाएगा तो हमका हमारा कंसेप्ट भी क्लियर होता जाएगा कि कावेरी नदी कहाँ से निकली, महानदी कहाँ से निकली, क्या फ्लो है, रिफ्ट वैली क्या होता है, नर्मदा और तापी नदी जो है रिफ्ट वैली से होते हुए अरेबियन सी में मिलती हैं। मतलब जो है फ्लो इंक्लिनेशन जो है प्रायद्वीपीय पठार के उसके अपोजिट डायरेक्शन में जो है ये फ्लो करती हैं। क्यों? क्योंकि रिफ्ट वैली का फॉर्मेशन है उस क्षेत्र में। तो डिस्कशन करते हैं MCQ से। पहला क्वेश्चन है, the river of Western Ghat do not form delta. मतलब वेस्टर्न घाट की जो नदियां हैं वो डेल्टा फॉर्म नहीं करती हैं, ये बात सही है। ज़्यादातर एस्चुरी बनाती हैं। जो अपने बे ऑफ बंगाल में नदी जो जाती है मिलती है वो डेल्टा बनाती है, जिसमें गंगा नदी है, ब्रह्मपुत्रा नदी है, महानदी है, ये सब डेल्टा बनाती हैं। लेकिन वेस्टर्न घाट से होके जो पश्चिम की तरफ नदी जाती हैं वो डेल्टा नहीं बनाती हैं। They flow through short courses with high speed over hard rock. उनका जो है कोर्स जो है, नदी का कोर्स लेंथ वगैरह जो है वो छोटा होता है और हाई स्पीड से बहती हैं हार्ड रॉक के बीच में। इस कारण से जो है उनके पास पर्याप्त सेडिमेंट्स नहीं होते हैं, जिसके चलते वो डेल्टा नहीं बना पाती है। तो दोनों ये सही है और रीजन भी सही है, तो ऑप्शन होगा ए। अगला question, while all major river of peninsular India flow into the Bay of Bengal, Narmada and Tapi flow into the Arabian Sea. ये बात सही है। Narmada and Tapi river flow into the flow in rift valley. Rift valley का मतलब ये है कि दो पहाड़ के बीच में से जो है डिप्रेशन हो जाने की वजह से जगह बन जाता है, कैविटी बन जाता है, और वो जो है एक पैसेज टाइप का क्रिएट कर देता है, एक नदी के फ्लो को सुगम बना देता है। तो नर्मदा और तापी नदी जो है एक रिफ्ट वैली के अंतर्गत फ्लो करती हैं। ये भी दोनों रीजन और एसर्शन दोनों सही है, तो इसका ऑप्शन होगा ए।
अगला question, Narmada river flow to the west while most other large peninsular river flow to the east, why? मतलब क्यों पूछ रहा है? तो it occupy linear rift valley, yes ये सही है। It flows between the Vindhya and Satpura, ये फ्लो होती है विंध्या और सतपुरा के बीच में, लेकिन क्वेश्चन क्या पूछा है कि ईस्ट की तरफ ना फ्लो होकर के वेस्ट में फ्लो होती है, तो ये कोई रीजन नहीं है, क्योंकि विंध्या और सतपुरा के बीच में बहने वाली और भी नदियाँ हैं जो पश्चिम की तरफ नहीं बहती हैं, तो ये सही है, लेकिन ये क्वेश्चन का आंसर नहीं है, तो दूसरा गलत। तीसरा, the land slope of the west from central India, तो land slope to the west to the central India ये भी जो है सही नहीं है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, क्योंकि जो वेस्ट की तरफ नहीं है, सेंट्रल इंडिया का जो स्लोप है वो ईस्ट की तरफ है। जैसा मैंने बताया, ईस्ट की तरफ होने की वजह से ज़्यादातर नदियाँ जो हैं वो वे ऑफ बंगाल में जाकर मिलती है, बंगाल की खाड़ी में मिलती हैं, न कि अरेबियन सी में मिलती है। ये तो रिफ्ट वैली के चलते जो है ये नदियाँ जाती हैं। अगला question, the Narmada valley lies between the which of the following mountain, ये जो है विंध्याचल और विंध्याचल और सतपुरा है, ऑप्शन सी, विंध्याचल और सतपुरा के बीच में जो है ये रिफ्ट वैली का फॉर्मेशन होता है, इसी बीच में नर्मदा वैली है। Narmada forms a delta at its mouth, पहला चीज़ ये गलत है, डेल्टा जो है नर्मदा नदी नहीं बनाती है। It flows through the rift valley, ये सही है, तो ऑप्शन ए गलत, ऑप्शन बी सही, ऑप्शन ए गलत, ऑप्शन बी सही, option D. Which of the following characteristics feature is appropriate for the Narmada river? Volcanic origin, wind origin, glacial origin और स्ट्रक्चरल ओरिजिन। तो ये जो है स्ट्रक्चरल ओरिजिन, स्ट्रक्चरल ओरिजिन का मतलब यह हुआ जो भी मतलब जो वोल्केनिक वहाँ पे है नहीं, अमर, अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है ये नर्मदा नदी, तो वोल्केनिक ओरिजिन है नहीं यहाँ पे। ग्लेशियल इन द सेंस जो होता है वो आइस वाले क्षेत्र, जैसे हिमालय का जो क्षेत्र है वहाँ पे ग्लेशियल ओरिजिन होता है। विंड ओरिजिन के चलते जो है कोई ऐसा नदी जो है ओरिजिन हो जाए विंड से, हवा से, वो ऐसा है नहीं, तो इसलिए यह है स्ट्रक्चरल ओरिजिन है ये नदी का। Which of the following river does not form delta? Delta जो है नहीं बनाती है, तो महानदी बनाती है, गोदावरी बनाती है, कावेरी बनाती है, इसका आंसर होगा option C Narmada. Which of the following river does not make delta? Ganga बनाती है, नर्मदा नहीं बनाती है, तो ऑप्शन ये है। तापी भी नहीं बनाती है, स्वर्णरेखा ये दोनों बनाती है, तो इसका ऑप्शन होगा सी और डी दोनों। Which of the following rivers passes through a rift valley? Rift valley किससे पास होने वाली नदी कौन सी है? तो गोदावरी नहीं है, कावेरी नहीं है, कृष्णा नहीं है, option C Tapi. Next question, which of the following rivers flow through the rift valley? Rift valley से बहने वाली नदी कौन सी है? Tapi. Among the following which river flow into rift valley? Rift valley से होने वाली बहने वाली नदी Tapi. Which of the following district is part of the Narmada basin? Narmada basin का जो है पार्ट, नर्मदा बेसिन एक्चुअल में जो है नर्मदा नदी का जो उद्गम है वो छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के बॉर्डर से है, और उसका फ्लो जो है मध्य प्रदेश से होते हुए गुजरात से होते हुए अरेबियन सी में मिलता है। लेकिन नर्मदा नदी का अगर बेसिन देखा जाए तो जो कैचमेंट एरिया है वो छत्तीसगढ़ से भी कवर करता है। तो छत्तीसगढ़ का जो राजनांदगांव डिस्ट्रिक्ट जो है वो नर्मदा बेसिन में नहीं आता है। क्यों नहीं आता है?
वो आता है महानदी के पावा बेसिन में आता है। तो वो राजनांदगांव जो आता है वो नर्मदा नदी के बेसिन में आता है, बाकी बस्तर, रायपुर और कोटा जो है वो महानदी के क्षेत्र में आते हैं। तो option A. Which of the following river originate at the Amarkantak? Amarkantak के पास से निकलने वाली नदी कौन सी है? तो नर्मदा। नर्मदा नदी का जो लेंथ है वो 1312 किलोमीटर है अपने ओरिजिन अमरकंटक से लेकर के अरेबियन सी में मिलने तक, और ये जो है सतपुड़ा और विंध्या के बीच की रिफ्ट वैली में फ्लो होती है। Narmada valley is an example of rift valley. Narmada river originate at Amarkantak. Which river which flow through the fault trough is a Narmada fault trough, वही rift valley. Which of the these river west flowing river flow between the two mountain ranges? Mahanadi. घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछ रहा है, लेकिन सब जो है क्वेश्चन नर्मदा नदी से संबंधित है। West flowing rivers are Narmada and Tapti. Rapti नदी जो है वो उत्तर प्रदेश में गोरखपुर जो शहर है वो राप्ती नदी के किनारे है, तो ये जो है वेस्ट फ्लोइंग रिवर नहीं है, इसका ऑप्शन होगा A. Which one of the following rivers flow towards the west? पश्चिम की तरफ बहने वाली नदी गंगा नहीं है, गोदावरी नहीं है, यमुना नहीं है, Narmada. The river Tawa is a tributary of, river जो तावा है ये मध्य प्रदेश में है, इसके ऊपर जो है एक डैम बनाया गया था जो कि शुरू से ही कंट्रोवर्शियल डैम रहा है। इसका आंसर होगा नर्मदा नदी पे तवा डैम बनाया गया है। Which of the following rivers fall into the Arabian Sea? Arabian Sea में मिलने वाली नदी ताप्ती नदी, क्योंकि महानदी, कृष्णा, गोदावरी ये सब जो है वेस्ट बे ऑफ बंगाल में मिलती हैं। Which of the following river does not fall into the Bay of Bengal? Bay of Bengal में नहीं मिलने वाली नदी Tapti. Which of the following river of India does not originate from the Western Ghat? Western Ghat से ओरिजिन होने वाली नदी कौन सी नहीं है? गोदावरी, कावेरी, काबम, ताप्ती। ये जो तीनों नदियाँ हैं कावेरी, गोदावरी, कावेरी और काबम, ये जो है साउथ की नदियाँ हैं जो कि वेस्टर्न घाट से ही ओरिजिन होती हैं। लेकिन ताप्ती नदी जो होती है वो वेस्टर्न घाट से नहीं होती, ओरिजिन होके बैतूल डिस्ट्रिक्ट में जो है वहाँ से ओरिजिन होती है। तो इसका आंसर होगा Tapti. Which one of the following river thrice forks into the two stream and reunited a few miles further on thus forming the island of Srirangapatnam, Shivasamudram and Srirang, Srirangam. ये जो है आंध्र प्रदेश में रिवर आइलैंड पाए जाने वाले क्षेत्र हैं जो कि कृष्णा नदी, कावेरी नदी, कावेरी नदी के आइलैंड कहलाते हैं। कावेरी नदी का जो है ओरिजिन इस टाइप से होता है कि वो जो है डिवाइड हो जाती है, वाटर डिवाइड हो जाती है और डिवाइड हो जाने के बाद से जो है वो फिर बाद में मिलती है। Source of the Kaveri river lies in the Brahmagiri hill. Brahmagiri hill के पास जो है कावेरी नदी का ओरिजिन है। River Kaveri flows through the, किस किस क्षेत्र से किस किस राज्यों से होकर के बहती है? तो पहला गुजरात, इसमें ऑप्शन दिया है मध्य प्रदेश, तो ये नहीं होगा। कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, यस ये हो सकता है। देख लेते हैं अगला ऑप्शन, कर्नाटका, केरला, आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश नहीं है, मध्य प्रदेश नहीं है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी।
Which one of the following rivers is called the Ganga of the south? Ganga of the south किसको बोला जाता है? तो इसको बोला जाता है कावेरी नदी को। कहीं कहीं जो है आंसर में गोदावरी नदी भी देता है, लेकिन ग-, गोदावरी को क्या बोला जाता है? ओल्ड गंगा या दक्षिण गंगा, ये दोनों चीज़ें बोला जाता है। लेकिन गंगा ऑफ साउथ अगर आता है तो उसको बोला जाता है कावेरी नदी को। Krishna river dispute exist between, Krishna नदी का जो है डिस्प्यूट किन किन राज्यों के बीच में है? तो कृष्णा नदी का डिस्प्यूट कर्नाटका के बीच में है, महाराष्ट्र के बीच में भी है और आंध्र प्रदेश के बीच में भी है। तीनों राष्ट्र राज्यों के बीच में है, इसलिए इसका ऑप्शन कुछ भी नहीं होगा। ये तीनों राज्यों के बीच में इसका डिस्प्यूट चल रहा है। Recently linking of the which of the following river was undertaken, किस नदियों का जो है इंटरलिंकिंग का जो है प्रोजेक्ट लिया गया था? तो ये हुआ था ऑप्शन बी गोदावरी और कृष्णा का। Which one of the following Indian rivers forms an estuary, estuary जो बनाता है, एस्चुरी जो होता है ये एक पार्शली इंक्लोज्ड बॉडी होता है कोस्टल क्षेत्र पे, वो समुद्र से लगा ही हुआ होता है, ये डेल्टा नहीं होता है, जस्ट इंक्लोज्ड बॉडी होती है पानी की। तो ये कौन सी नदियाँ जो है एस्चुरी बनाती हैं? तो भारत में जो है नर्मदा नदी, ताप्ती नदी, ये जो नदियाँ हैं एस्चुरी बनाती हैं, तो इसका आंसर होगा ताप्ती। और बाकी गोदावरी, महा कावेरी और महानदी ये सब जो है डेल्टा बनाती है। What is the correct sequence of the river Godavari, Mahanadi, Narmada and Tapti in descending order of their length, मतलब घटते क्रम में इनका लेंथ क्या है? तो नंबर वन पे तो गोदावरी है ही, सेकेंड नंबर पे जो है नर्मदा नदी आएगी जिसका लेंथ है तेरह सौ बारह किलोमीटर, और उसके बाद जो है और उसके बाद फिर महानदी आएगी, महानदी का जो है लेंथ अठारह आठ लगभग साढ़े आठ सौ से नौ सौ किलोमीटर तक, तो तीसरे नंबर पर महानदी और चौथे नंबर पर ताप्ती नदी आएगी। तो इसका आंसर होगा गोदावरी, नर्मदा, महानदी, ताप्ती। हाँ ये देख लीजिए आंसर, गोदावरी का चौदह सौ किलोमीटर लेंथ है, तेरह सौ किलोमीटर लेंथ है नर्मदा नदी का, महानदी का आठ सौ इक्यावन और ताप्ती का सात सौ चौदह kilometre. Four river have been mention below, what will be the decreasing order of these river in length, मतलब जो है घटते क्रम में इनका लेंथ क्या होगा। तो पहले नंबर पे जो है गोदावरी नदी, दूसरे नंबर पे जो है कृष्णा नदी, तीसरे नंबर पे जो है नर्मदा नदी और चौथे नंबर पे हमारा नदी। तो इसका होगा तीन दो चार एक, तीन दो चार एक, option D. Correct sequence of the eastern eastward flowing river of the peninsular India from north to south, मतलब करेक्ट ईस्ट की तरफ बहने वाली जो नदियां हैं नॉर्थ से साउथ अगर देखेंगे तो उस नदियों का जो है क्या सीक्वेंस होगा नॉर्थ से साउथ। तो नॉर्थ साउथ सुवर्णरेखा, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, पेन्नार, कावेरी, ये नहीं होगा, ये ये यस सुवर्णरेखा, सुवर्णरेखा के साउथ में महानदी है, महानदी के बाद जो है गोदावरी नदी है, गोदावरी के बाद कृष्णा है, पेन्नार है, पेन्नार के बाद कावेरी है और Vaigai. Option A. The river of the South India mainly है which of the following drainage pattern है। साउथ इंडिया की नदियों का ड्रेनेज पैटर्न क्या है? तो साउथ की नदियों का जो ड्रेनेज पैटर्न है वो डेंड्रेटिक है।
Which one of the following statement is not correct. अब नॉट करेक्ट पूछा है तो देख लेते हैं। Mahanadi river rises from the Chhattisgarh plateau, ठीक है, ये सही है। Godavari river rises in Maharashtra, ये भी सही है। Kaveri river rises in Andhra Pradesh, Kaveri नदी आंध्र प्रदेश से ओरिजिन नहीं होती है। Tapti river rises in Madhya Pradesh, ये ऑप्शन सही है। तो इसका आंसर होगा option C. Son, Narmada and Mahanadi originate from. अब एक्चुअल में जो है इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, ये इसमें तो महा अमरकंटक ही देगा, लेकिन अगर अमरकंटक को टेक्निकली देखा जाए तो केवल सोन और नर्मदा नदी जो है वो अमरकंटक से निकलती है। महानदी जो है और थोड़ा साउथ और वेस्ट की तरफ जाएंगे छत्तीसगढ़ में, वहाँ से महानदी निकलती है, लेकिन इसके हिसाब से अमरकंटक ही होगा, क्योंकि अरावली, ईस्टर्न घाट और पलामू हिल ये सब तो है ही नहीं, तो इसके हिसाब से आंसर होगा option B. The river which differs from the other is Narmada, Tapti, Indus, Mahanadi. अब अलग कौन सी नदी है, तो इसमें अगर अलग देखा जाए तो इसमें आंसर होगा महानदी का। क्यों? क्योंकि ये बे ऑफ बंगाल में मिलती है और ये जो नदियां हैं अरेबियन सी में मिलती है, ये भी अरेबियन सी में मिलती है, ये भी अरेबियन सी में मिलती है, तो इसका होगा answer Mahanadi. Which religious place is situated on the confluence of Mand and Mahanadi? Mand और महानदी के पास जो है कौन सा जो है रिलीजियस प्लेस संबंधित है? तो महानदी का एक टापू बनता है छत्तीसगढ़ में, वहाँ चंद्रहासिनी देवी के नाम पर ये स्थित है, तो ये जो है option C. Which of the following river does not make estuary? Narmada बनाती है, ताप्ती बनाती है, मांडवी बनाती है, ये गोवा में, गो, गोवा में बहने वाली नदी है मांडवी नदी। तो महानदी जो है वो एस्चुरी बनाती है, वो डेल्टा बनाती है, कहाँ पे? वेस्ट बे ऑफ बंगाल में, option D. In the scheme of physiographical division of India by S P Chatterjee, in which sub division of peninsular plateau of Mahanadi basin is included? <coughs> तो ये जो है इसका आंसर होगा नॉर्थन डेक्कन प्लेटू। जो महानदी है वो डेक्कन प्लेटू का ही पार्ट है, लेकिन डेक्कन प्लेटू जो है नॉर्थ से साउथ तक एक्सपांशन है उसका, तो नॉर्थ डेक्कन प्लेटू में ये जो है इंक्लूड की गई है। Which river forms its delta in Orissa? कौन सी नदी जो है डेल्टा बनाती है उड़ीसा में? तो महानदी बनाती है उड़ीसा में, और उड़ीसा की लाइफलाइन भी है एक तरीके से ये नदी। Amrit Dhara waterfall is on which of the following river? Amrit Dhara waterfall जो है वो हसदेव नदी जो है छत्तीसगढ़ में है, जो कि महानदी की सहायक नदी है। अल्टीमेटली हसदेव नदी जो है जाके महानदी में मिलती है। इस पे जो है अमृत धारा वाटरफॉल है कोरिया डिस्ट्रिक्ट ऑफ छत्तीसगढ़ में। Which of the following quays of Indian rivers have water deficiency? मतलब किस नदियों में वाटर डेफिशिएंसी की समस्या होती है? साबरमती, ताप्ती, कृष्णा, कावेरी। तो इसका आंसर है कि वाटर डेफिशिएंसी जो होती है वो होती है साबरमती और ताप्ती में। ऑप्शन ए का option A one and two.
At which of the following places do do two important river of India origin while one of them flowing towards north and merge with the another important river flowing into the Bay of Bengal and other one towards the Arabian Sea. ये अमरकंटक है, यहाँ से निकलती है एक सोन नदी जो नॉर्थ की तरफ जाती है और गंगा नदी में पटना में जाके मिल जाती है, और यहीं से ओरिजिन होती है नर्मदा नदी, और वो जो है वेस्ट की तरफ फ्लो होकर रिफ्ट वैली में होते हुए मध्य प्रदेश से होते हुए गुजरात में जाकर अरेबियन सी मिलती है। तो ये अमरकंटक की पहाड़ियों से दो नदियाँ निकलती हैं, इसका आंसर होगा option A. There is no east flowing river in the Kerala. Kerala में कोई भी ईस्ट फ्लोइंग रिवर नहीं है। There is no west flowing river in the Madhya Pradesh. ये दोनों ऑप्शन जो है गलत है। मध्य प्रदेश में वेस्ट फ्लोइंग रिवर नर्मदा और ताप्ती ही है पहले तो, और ईस्ट फ्लोइंग रिवर जो है केरला में भी है, जो कि तमिलनाडु से होते हुए फिर बे ऑफ बंगाल में भी मिलती है। तो इसका आंसर होगा option D, neither one and two. Which of the following river has the largest catchment area है? किस एरिया का जो है कैचमेंट, किस नदी का जो है कैचमेंट एरिया जो है चाहे वाटर बेसिन जो है सबसे ज़्यादा है? तो डेफिनेटली जो है साउथ की सबसे बड़ी नदी जो है गोदावरी है, तो उसी का कैचमेंट एरिया सबसे ज़्यादा होगा, option C Godavari. Which one of the following is the longest river of the peninsular India? Bharat, दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? गोदावरी, चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर इसका लेंथ है। Which is the longest river in the peninsular India? सबसे लंबी नदी जो है पेनिनसुलर इंडिया कौन सी है? Godavari. Second largest river of the peninsular India, largest basin in the India, मतलब सबसे इंडिया का सेकंड लार्जेस्ट रिवर बेसिन किसका है? तो सबसे ज़्यादा तो बड़ा गंगा का है, उसके बाद जो है सेकंड पे गोदावरी है। Longest peninsular river of India Godavari. Consider the following rivers, Vamsadhara, Indravati, Pranahita, Pennar, ये चार नदियां हैं। Which of the tributary of the Godavari? Godavari की ट्रिब्यूटरी कौन कौन सी नदियां हैं? तो ऑप्शन जो इंद्रावती छत्तीसगढ़ में है, चित्रकूट का जो है वाटरफॉल इस पर है, और दूसरा प्रणहिता, ये नदी जो है गोदावरी की ट्रिब्यूटरीज है। पेन्नार जो है साउथ की नदी है, जो कि गोदावरी इससे पूरा और साउथवर्ड फ्लो होती है, तो चौथा ऑप्शन होगा ही नहीं, चौथा ऑप्शन नहीं होने से ये कट जाएगा, ये कट जाएगा, और पहला वंशधारा भी इसकी नदी नहीं है, तो इसलिए option D. Chandra and Bhaga river in flow through the region of, Chandra और भागा नदियाँ जो है वो हिमाचल में निकल के बहने वाली जो है नदियाँ हैं, न कि साउथ में बहने वाली नदियाँ हैं। तो Chandra Bhaga river flow through the region of Spiti, Ladakh, Lahaul, Kargil. Kargil नहीं होगा, लाहौल स्पीति वगैरह में बहता, मतलब उसमें ही आता है, हिमाचल में ही। लेकिन अब इसमें ऑप्शन क्या दिया है कि लाहौल और स्पीति ये दोनों क्षेत्रों में होकर बहने वाली नदियाँ हैं ये लाहौल स्पीति, इसलिए इसका ऑप्शन होगा ई। BPSC का क्वेश्चन है कि none of the more than one, तो इसके हिसाब से लाहौल और स्पीति दोनों ही आ जाएगा, इसलिए इसका आंसर होगा option D.
ब्राह्मणी, नागवाली, सुवर्णरेखा, वंशमधारा, ये जो है कौन सी नदियाँ जो है ईस्टर्न घाट से ओरिजिन होती हैं? कौन सी नदी जो ईस्टर्न घाट से ओरिजिन होती है? तो इसका है नागावली, वंशाधारा, ये जो है नदियाँ जो है ईस्टर्न घाट से ओरिजिन होती हैं। और ब्राह्मणी और सुवर्णरेखा ये जो नदियाँ हैं वो छोटा नागपुर प्लेट्यू से ओरिजिन होती हैं। ये दो नदियाँ, ये और ये, वो छोटा नागपुर प्लेट्यू से ओरिजिन होती हैं और ये जो नदी है ये ईस्टर्न घाट से ओरिजिन होती है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी।